और दोस्तों यह हम आज फिर से आएं अपने बगार में जहां पर हमने लगाया थे टामाटर और बैगन और मिर्ची की ग्राप्टेट फशल तो किशान भाईयों और हमारे मित्र जिन्हें आप खेती किशानी में काफी ज्यादा इंट्रेस्टेड हैं काफी आईचुक हैं वो दोस्तों हमारे फसल को आप आगे देखते हैं किस तरह से है दोस्तों में आपको यह तरह के फिल्ड में लेकर आया हूँ जो पिछले बार हम बैंगन और तामाटर दोनों लगाये थे एक पौधे की बात कि यह तो दोस्तों देखिए एक फौधे में कितने सारे फाल आये से कम सव तो नहीं पचार पच्पन है अगर एक जगह गिना जाए तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नौ दस मतलब यह मान के चलिए कि एक पौधे में लगभग शो टमाटर फले हुए हैं तो दोस्तों देखिए किस तरह से बहतरीन रियाल्ट है यह पौधे हमने ख इतने हमारे जो गोबर खाद और कुछ-कुछ फर्टिलाइजर उसका यूज किया हुआ था बाकि हम सिचाई ही कर रहे हैं कभी इसमें ज्यादा खाद का हमने यूज नहीं किया है तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखाता है कि इसकी ग्रोश की सुरह से हुई है मैरे फिल् नॉर्मल पॉधा से काफी ज्यादा बड़ा है और यह तो हमारा पहला फशल है इसके अलावा भी इसमें फूल और आते जा रहे हैं आप नदिक से देख सकते हैं फल तो है यह साथ में और फूल आते जा रहे हैं मतलब जो जितना उच्छा होता जाएगा तुड़ा होती ज जो जिसका क्या हाल है हम आपको दिखा रहे हैं आप देखिए इस ग्राफ्टेट पॉधों के बीच में एक नॉर्मल पॉधा हमने लगा हुआ था जो बीना ग्राफ्टिंग के था तो दोस्तों देखें बील्ट से किस तरह से मर रहा है तो यही फाद है दोस्तों जो हमने पिछले बार आपको बताया थे ग्राफ्टिंग पॉधे में किस तरह से खमता होती है अगर यकीन नहीं तो इसको देखें इसमें क्या कोई जगह नहीं है नॉर्मल पॉधा ही है नॉर्मल रूट से ही ग्रो किया हुआ है तो दोस्तों किसान भाई हो हम आपको दिखाने के अगवे लैं हमने पॉधा भी लगाय हुआ था तो दोस्तों सकता है कि एक नॉर्मल पॉधा जो मलगाते हैं लगाते हैं वील्ट से किस तरह से मर जाता है जल्कि आशर्य चाहए और सोारे पुधामें ग्राप्टिंग की प्रक्रिया हुई है और एक देखिए हम आपको ग्राप्टिंग पौध के लिए जड़ को दिखा रहे है किसी तरह से है आप देख सकते हैं नीचे जो अमने ग्राप्टिंग का इस्टोक लिया थो हो है और इस च्यान है तो दोस्तों एक ग्राफ्टेट पौधा है और नॉर्मल पौधा हमने दिखाया था उसमें ग्राफ्टिंग का कोई साइन नहीं है तो दोस्तों देखें इसके फल की भी अगर कंपरेजन किया जाए तो देखें कितने बड़े फला लगा हुए है तो दोस्तों यह है काफी बहतरीन है काफी अच्छा है और किशान भाईयों मैं तो हमेशा आपको यहीं बोलना चाहूंगा कि हमेशा ही हमेशा ग्राफ्टेट पोधे का ही यूज कीजिए ताकि आप अधिक उत्पादन ले सके और कम लागत में ही ज्यादे आमदनी आप ले सके चलिए दूसरे भाग में आपको लेकर जाता हूं जहां हमारा बैगन का भी तुड़ाई होना शुरू हो चुका है लगबग हमने चार तुड़ाई कर चुका है जब से लगा हुए है उसके बाद से मैं आपको दिखाता हूं कि बैंगन किस तरह से मेरे फिल्ड में एक एक पौधे में लगा हुआ है और सक्षा पहले में आपको दिखाया था इससे पहले जो वीडियो आपको मैं बनाया था उसमें आपको मैंने दिखाया था कि किस तरह से हमने पौधे लगा हुए थे और उसका ग्रोथ किस तरह से हुआ है फूल कशा है फर आपको मैं वीडियो के जर्य दिखाता हूँ चलिए दोस्तों